सत श्री अकाल साथियों, हम इस वक्त mau में हैं। mau सदर विधानसभा क्षेत्र है और ये चौराहा है और चौराहे के पास हमारे साथ कुछ लोग हैं जिनसे हम बात करेंगे जिस के क्या मूड है जनता का या क्या मुद्दे होंगे। चुनाव आ ही गया है uttar pradesh में, जब चुनाव आता है तो यहाँ का माहौल जो है, हालांकि वैसे भी यहाँ पे अखबार पढ़ने वाले लोग हैं लेकिन और राजनीतिक हो जाता है। क्या mau में क्या हालात है इस वक्त?
mau में हालात तो देखिए, ये तो लहर चला है समाजवादी पार्टी का, लेकिन जहाँ तक mau का सवाल है तो यहाँ भीम राजभर ही जीतेंगे, इसलिए कि आज साल भर से ऊपर हो गया बसपा भीम राजभर जो बसपा बहुजन समाज पार्टी, और इसके बाद यहाँ अशोक सिंह जो हैं यहाँ भाजपा के उम्मीदवार हैं भारतीय जनता पार्टी के, और कांग्रेस के एक बाबू साहब वो भी हैं, लेकिन लड़ाई बसपा भाजपा और बसपा में होगी।
भीम राजभर मतलब बसपा की बात कर रहे हैं आप, भाजपा और बसपा की बात कर रहे हैं। abbas ansari जो mukhtar ansari की सीट से लड़ रहे हैं, उनके बेटे हैं और वो ये कह रहे हैं कि बड़े समर्थन से हमें जीत मिलेगी।
बेटे हैं, हाँ बेटे हैं, हाँ। नहीं नहीं, वो चीज़ नहीं रह गया है, वो चीज़ नहीं रह गया अब ना।
तो आप ये कह रहे हैं कि वो लड़ाई में ही नहीं है?
नहीं नहीं, लड़ाई में नहीं रहे, लड़ाई में नहीं, इस बार नहीं लड़ाई में है, मैं बता रहा हूँ कि नहीं लड़ाई में नहीं है, पहले की चीज़ नहीं रह गया है।
पहले की चीज़ नहीं रह गई है,
पहले की?
पहले की चीज़ नहीं रह गई है। पहले पहले बहुत चलती थी और बहुत लोग उस पर ध्यान देते थे। कुछ लोग अपनी मजबूरी में वोट गिराते थे, कुछ लोग डर से भय से वोट गिराते थे, लेकिन अब वो चीज़ लोगों के मन से ख़त्म हो गई है। यहाँ पर हमारे क्या नाम है इनका बाबू साहब का, अशोक सिंह बड़ी अच्छी लड़ाई लड़ रहे हैं। इस बार हो सकता है कि अच्छे अच्छे लोगों को मात दे देंगे और सुशासन का राज्य रहेगा। और
अच्छा, यहाँ पे जैसे एक मुद्दे की बात होती है ना कि लोग कहते हैं बेरोजगारी है, महंगाई है या जो भी है, तो इस चुनाव में
बिल्कुल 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 बिल्कुल, ठीक है, महंगाई चलेगा, महंगाई है, महंगाई जब भी सरकार 5 बरस आई है तब से महंगा स्कूल है, बेरोजगारी है, लोग पलायन कर गए, जो क्या नाम है कोरोना के चलते जो मोदी जी ने इधर भगा दिए कि जाओ, फिर रोके तो फिर कंपनी वाले भी भगा दिए। इतने लोग 200-200 किलोमीटर चल करके आए और वो बेचारे रास्ते में बहुत लोग मर गए, ट्रक में ठूस ठूस करके अपने गांव किसी तरह से आए। यहाँ पर भी भूखों बेचारे परेशान थे, वहाँ पर भी नरेगा का जो पैसा काम के लिए जो सरकार ने अलाउ की थी वो भी नहीं मिला ग्रामीण क्षेत्रों में।
किसानी कितना बड़ा मुद्दा है?
किसान तो बहुत बड़ा मुद्दा है जो साल भर।
क्या किसान की
अरे भाई, किसान का यहाँ कोई मुद्दा नहीं है, कोई मुद्दा नहीं है, किसानी का कोई मुद्दा है ही नहीं है।
कोई मुद्दा है नहीं।
नहीं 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 नहीं,
यहाँ पे खेती किसानी होती ही नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल
होती है लेकिन मुद्दा किसान का नहीं है।
हाँ, क्यों,
वजह यही है कि सब लोग खुश हैं।
सारे किसान खुश हैं?
हाँ, सारे लोग खुश हैं, शासन प्रशासन से सब खुश हैं लोग।
खूब खुश हैं।
हाँ, हाँ, क्यों नहीं मिल रहा है?
अच्छा दाम मिल रहा है, फसल का अच्छा दाम मिल रहा है, डीएपी मिल रही है।
अच्छा मिल ही रहा है। हाँ,
ऐसा है कि कोई खुशहाल नहीं है।
एक सेकंड,
डीएपी 50 किलो के 50 किलोग्राम किलो मिलता था, अब जो है कि 45 मिल रहा है।
हाँ हाँ,
बताइए, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मोदी सरकार उत्तर, मैं दिल्ली की बात करना चाह रहा हूँ।
अरे भाई, तो 50 किलो के जगह पर 45 मिले तो 45 का पैसा आप दे रहे हैं कि 50 का दे रहे हैं?
50 45 का रेट तो लीजिए, 50 का रेट, 50 का ही रेट तो 45 मिल रहा है।
बोलिए। 50 45 नहीं के बाद
क्या बात कर रहे हैं? नहीं नहीं, आप गलत बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं।
तू गलत बोलता हुआ।
देखिए कुल में नहीं, बात समझिए हमारी, बोरी में चोरी किया गया।
ये चीज गलत है, बोरी में हर चीज चोरी हो रही है।
ये कह रहे हैं बोरी में चोरी हो गई।
हाँ, बोरी में चोरी हो गई।
मात्रा में कटौती है ना, मात्रा में ना कटौती है,
जैसे दाम उतना ही चोरी कर,
दाम में भी कटौती है।
क्या दाम में कटौती बताइए आप।
एक सेकंड, आप कह रहे हैं कोई किसानी में कोई मुद्दा नहीं है, और ये
दाम वही लिया गया।
नहीं, कोई मुद्दा क्या कर रहे हैं वो
देखिए किसानी की बात देख लीजिए।
किसान का बहुत बड़ा मुद्दा है
किसान नहीं है,
यहाँ पर कोई मुद्दा, ये बताइए
पूरे इंडिया के अंदर, मैं बता रहा हूँ आपसे।
हाँ,
कि 45 किलो की बोरी हो गई तो हम 45 किलो का दाम न दे रहे हैं कि 50 किलो का दे रहे हैं, पहले बताइए।
अच्छा, फसल का दाम मिल रहा है?
हाँ, फसल का दाम मिल रहा है, क्यों नहीं मिल रहा है?
क्या मिल रहा है? गेहूं का कितना मिला, धान का कितना मिला?
अरे सरकारी रेट जो है 19 रुपया कुछ पैसा गेहूं का।
अच्छा, मंडी में बिक जाता है?
कभी नहीं बिका है।
मंडी में तो 18 17 यही गांव में घूम।
बोले
12-14 मंडी लगती है भाई।
अच्छा, ये बताइए, किसान जो है एक साल तक आंदोलन कर रहे थे इसी के लिए कि दाम फिक्स हो जाए एमएसपी का, है ना, फसलों का बेहतर दाम मिले, तो वो मुद्दा नहीं था?
हाँ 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 हाँ, नहीं नहीं, मुद्दा कोई नहीं था वो।
क्यों मुद्दा नहीं?
अरे भाई, वो सब दलाल हैं सब।
वो दलाल थे।
हाँ, वो दलाल थे, अपने अपने फायदा के लिए,
अच्छा,
नहीं है,
वो अपने फायदा के लिए ये सब किए थे। हाँ,
फायदा नहीं किए थे। जब देखिए, जब सपा सरकार आएगी तो हो सकता है कि इस पर विचार किया जा सके।
आखिर में फायदा के अगर सरकार के तो सरकार वापस क्यों लिया? कह रहा है मोदी जी कह रहे हैं कि ये गलत है, हमने जनता को मैंने समझा नहीं पाया, मेरी नाकामी हो गई,
सरकार जब बनेगी विचार करेगी, सपा सरकार करेगी।
बात सही है, जनता नहीं समझ रही तो वापस ले लिए,
वो एहसास कर रहा है।
बात समझिए, भले हमको 35 किलो,
वापस ले लिए।
आखिर में खुद से कानून तो बनाया नहीं गया।
1 यूनिट में 5 किलो फ्री में राशन 2 महीने में दिया जा रहा है, मैं इसको कबूल करता हूँ, मैं स्वीकार करता हूँ। सरकार ने ये व्यवस्था में हमको किया है, लेकिन सरकार ने हमको देकर जो सारी व्यवस्थाएं हमारा गड़बड़ किया है, 100 रुपया पेट्रोल बढ़ा दिया, तमाम सारी व्यवस्थाएं बढ़ा रहे।
अरे पेट्रोल तो अंतरराष्ट्रीय मार्केट है, उसका क्या सरकार क्या करेगी?
बात आप अंतर्राष्ट्रीय क्या है, गेहूँ चावल तो कोई आएगा सरकार देगा, क्या बात कर रहे हैं?
यह अंतरराष्ट्रीय मार्केट है, आप बाहर से मंगवा रहे हैं, अपने यहाँ पैदा करिए तो देखिए सस्ता रहेगा।
नहीं
अरे
मतलब एक
अरे महंगाई तो हर सरकार में रहती है,
अरे
हर सरकार
रहती है,
भाई इतना महंगाई नहीं रहती, इतना महंगाई नहीं।
कौन कौन
सपा में है भी महंगाई सर, हर सरकार में है, मोदी सरकार में और योगी सरकार में।
हाँ हाँ,
कानून व्यवस्था अच्छा है, सब लोग सुरक्षित हैं, कोई दिक्कत नहीं है जी।
अच्छा, कानून व्यवस्था अच्छा है, बिल्कुल सुरक्षित है।
जी, बहन बेटियां सब लोग सुरक्षित हैं जी। सपा सरकार में जो है बहन बेटियां असुरक्षित थी, सुबह निकलने के बाद शाम तक कब तक वापस आ जाएंगी कोई गारंटी नहीं था
लेकिन चाचा एक सेकंड, एक सेकंड, जो क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का जो डेटा आता है ना, उसमें योगी जी के शासन में 75 से 80 हजार केस और बढ़ गए हैं पिछली सरकार के मुकाबले।
जी। जी ठीक है, बढ़ गए हैं, लेकिन सब सपा का then है ना, सब अखिलेश के चमचे हैं जो दंगा करते हैं सर।
हाँ, कौन चमचा? अच्छा,
अखिलेश के अखिलेश के दंगे करते हैं, अखिलेश के जो कार्यकर्ता है वही दंगा करते हैं।
अभी तो आप कह रहे, अभी आप कह रहे थे कि सब सुरक्षा बढ़ गई है, खत्म हो गया, फिर
सर ऐसा है कि सुरक्षा का मतलब यह है कि कानून व्यवस्था बहुत बढ़िया है, विकास भी चल रहा है, सरकार बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। योगी सरकार फिर uttar pradesh में आ रही है इस विकास के मुद्दे पर, कानून की व्यवस्था के मुद्दे पे,
किस मुद्दे पे आएगी, क्या विकास किया है? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड,
बहु बेटियों के सुरक्षित की व्यवस्था पर।
एक सेकंड।
पारी पारा आप लोग बोलिए, पारी पारा बोलिए आप लोग, समय है,
आप सुरक्षा की बात
जी
समय है।
आपने करी, उसका डेटा मैंने दे दिया।
जी जी जी।
आप ये बताइए विकास क्या किया उन्होंने?
देखिए हाईवे देखिए बना है यहाँ पे, इसके बाद गाँव सबके यहाँ मान लीजिए कि गैस मिला, उज्ज्वला गैस मिला, इसके बाद सबको 2 महीने में 2 बार राशन मिल रहा है।
गैस 1000 का हो भी गया है।
ठीक है, तो हर सरकार में व्यवस्था है सर, महंगाई तो हर सरकार में रहती है, सपा हो या बसपा हो,
100 रुपया बढ़ता था कांग्रेस सरकार में।
उसमें क्या। जोगी सरकार सुव्यवस्थित सरकार है, बढ़िया सरकार है, बीजेपी की सरकार बन रही है uttar pradesh में बहुमत के साथ।
कानून व्यवस्था किसके लिए अच्छी हुई है बताइए, ये बताइए, बताइए।
हाँ भैया बनाने दीजिए। कारण यह है कि बीजेपी सरकार जो है बहुत विकास की है।
हाँ हाँ, बहुत विकास।
कितने मिलें लगवाई, कितने फैक्ट्रियां लगवाई, कितने कारखाने लगवाई, ये बतला दें।
हाँ
कांग्रेस की जितनी मिलें कारखाने थी, जितने उद्योग थे, किसने बंद कर दिया, किसने बंद किया? यहाँ 4-4 मिलें चलती थी mau जिले में, सारे मिलें बंद हो गई।
हाँ हाँ हाँ
नहीं प्रदेश की नहीं, जिले की बात कर रहे हैं ना,
हाँ,
तो योगी जी तो सब मिल चालू करे हैं, मुलायम सिंह सब बंद करवा दिए, बेच दिए, योगी जी सब चालू करवाए हैं।
जिले की बात कर रहे हैं। नहीं कोई मिल चालू नहीं हुई। नहीं कांग्रेस का आप कह रहे हैं, कांग्रेस
मुलायम और मायावती के समय में जो जितनी मिलें बंद हुई है
कांग्रेस की क्या बात करेंगे आप?
कांग्रेस के सारे मिले थी,
प्रियंका जी पंजाब में थी, इसके बाद चन्नी जो मुख्यमंत्री, प्रियंका जी जब पंजाब में चन्नी मुख्यमंत्री जी के सामने भाषण चल रहा था तो बोल रहे, चन्नी जी बोल रहे थे कि uttar pradesh के और बिहार के लोग पंजाब में नहीं आएंगे।
सारे उद्योग धंधे कांग्रेस का ही था।
प्रियंका जी ताली बजा के हंस रही हैं, और इसके बाद वही uttar pradesh की कांग्रेस की महासचिव हैं, और यहाँ पर वोट मांगने के लिए आ रही कांग्रेस के लिए।
ठीक है। हाँ
किस मुद्दे पर उनको वोट दिया जाएगा? uttar pradesh और बिहार के लोग पंजाब में नहीं जा सकते हैं।
हाँ,
आप हंसी हंसी हंस रही हैं वहाँ पर ताली बजाकर
आपके मुख्यमंत्री, इस सूबे के मुख्यमंत्री स्टेज पे खड़े होकर मुसलमानों को बोलते हैं, डायरेक्ट बोलते हैं, डायरेक्ट खड़काते हैं, डायरेक्ट उनको उनके खिलाफ बोलते हैं और फिर कहते हैं सबका साथ सबका विकास।
जी।
बोलिए,
तो सबका विकास है ना सर, ये थोड़ा ना कि मान लीजिए कि सुनिए, हिंदू को राशन मिल रहा है, मुसलमान को नहीं मिल रहा है, सबको राशन मिल रहा है ना।
बताइए, बताइए, बोलते क्या है, भाषा क्या बोलते हैं,
क्या बोलते हैं भाषा, ये थोड़ा ना कहते हैं मुसलमानों को वोट नहीं चाहिए।
भाषा क्या बोलते हैं? आपने सुना नहीं है, आपने सुना नहीं।
मारने के लिए थोड़े कहते हैं, मारने के लिए मारने भाई वो तो कहते हैं कि सबको आवास मिला है,
क्या कहते हैं फिर, क्या कहते
भैया यहाँ मुस्लिम हिंदू आबादी है, यहाँ mau हिंदू मुस्लिम आबादी है, लेकिन जितना मुसलमानों को सुविधा मिली है यहाँ
सबको मुफ्त राशन, इसमें बिरादरी की बात तो है नहीं, सबको मिला है।
उतना किसी को नहीं मिला है।
आवास की उतना किसी को नहीं मिला है। और वो योगी जी ये सोच करके नहीं कभी सुविधा किसी को दिए हैं कि नहीं, नहीं नहीं बोलने की कोई बात नहीं है।
80-20 बोलते हैं।
80-20 तो बोले थे वोट वाली बात पर ना, कि वोट देने वाले 80 लोग हमारे साथ हैं।
वो नेताओं का फार्मूला है, वो नेताओं का फार्मूला है।
आप आपको पता है कि uttar pradesh में 20% आबादी मुसलमानों की है, आपको पता है?
हाँ, तो सोच लीजिए कि 15% आवास मुसलमानों को मिला है।
अरे नहीं तो उसमें भी देते हैं इनको, ये बात नहीं कुछ देते हैं, ऐसी बात नहीं है।
नहीं तो वो मुख्यमंत्री हैं, कौन सी ये भाषा उनको शोभा देती है?
हाँ, अरे ये भाषा सब वो वैसी को शोभा देती है। वो
नहीं, वो मुख्यमंत्री नहीं है,
तो जो नहीं मुख्यमंत्री होगा जो चाहेगा सो बोलेगा।
मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं।
हाँ मुख्यमंत्री है तो क्या कह रहे हैं, कुछ तो
योगी जी सर ये थोड़ा ना कहते हैं कि 20% मुसलमानों का वोट हमको नहीं चाहिए। योगी जी तो ये कहते हैं कि जो विपक्षी है 20%, 80% तो सब लोग हैं। जो योगी जी के सपोर्टर हैं वो 80% में है, और जो 20% में सफाई व्याख्यान क्या देना है।
अरे वो सफाई रहने दीजिए, लेकिन उन्होंने बोला ही बोला, वो बात है।
नहीं नहीं, ये बात गलत है, ये अपनी अपनी सोच की बात है।
देखिए देखिए, ऐसा है, ये है,
व्याख्यान का मतलब यही था कि 80 लोग हमारे साथ हैं और 20 लोग जो है विपक्षी के साथ हैं, मैं यही मतलब था।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा यही मतलब
हाँ,
उससे पहले आगे पीछे क्या बोले थे ये भी आप।
अरे वो तो बोले 80-20 बोले थे 80-20,
उस बात को विपक्ष वालों ने तोड़ मरोड़ करके बताया था।
हिंदू मुस्लिम को जोड़कर नहीं बोले थे,
बहरहाल यहाँ पे जैसे हिंदू मुस्लिम की ही बात हो रही है, आपने कहा कि यहाँ पे आप कह रहे हैं कि मुसलमानों को आवाज ज्यादा मिला यहाँ,
हर चीज मिली है, हर सुविधा मिली है,
हाँ, एकदम मिला है। हम अपने गांव में ही देखे हैं, गांव में गरीब से गरीब मुसलमान हैं जिसको मतलब हाँ उन लोगों को इतना मिला है कि क्या बताएं आपको।
उनको अधिक मिला है भाई, अल्पसंख्यक बनाकर उनको अधिक मिला है, हम लोगों से कटौती की गई है।
आवास
कटौती की गई है, ये कहाँ से आपको खबर मिली?
हाँ और हाँ बाकी लोगों से कम मिला उन लोगों को।
व्हाट्सएप पढ़ते हैं, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पढ़ते हैं आप, पढ़े लिखे हैं, पढ़े लिखे हैं आप, पूछ रहे हैं अब आपसे।
हाँ कहिए, अरे जो देख दिखाई आप दे रहे हैं सामने ही ना है,
अरे रिटायर आदमी है,
मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप ये कह रहे हैं कटौती करके मिली है, कहाँ कटौती करके मिली है बताइए, बताइए कहाँ है, कहाँ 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 लिखा हुआ है?
हम जो सामने। हाँ अरे हर जगह मिली है, उन समय को पहले मिलता है, हम लोगों को नहीं मिलता है। अब लिखा हुआ तो वो योगी जी जो कहे हैं वो कहाँ लिखा हुआ है, कह दिए, कह दिए, हम ही कह दिए,
नहीं, यही बात जो है, यही बात, यही बात, यही बात, ये जो बात आप कह रहे हैं कटौती करके मिली हुई है, ये गलत बात है, ये गलत बात
उनको अधिक सुविधाएं मिली हैं
नहीं नहीं नहीं, ये गलत बात है, ये गलत बात बोल रहे हैं आप कि
मैं बता रहा,
ये।
किसी का कटौती करके नहीं मिल रहा है।
किसी का कटौती नहीं हुआ है,
देखिए
ओबीसी का 69,000 भर्ती का था,
लेकिन पक्षपात नहीं हुआ है यहाँ पर।
किसी के
उनको पीट पीट के भगा दिया गया।
अच्छा
हाँ, लखनऊ में मारा गया, पीटा गया,
साथ भेदभाव नहीं हुआ
बात सुनिए,
इलाहाबाद में पीटा गया।
हमारे भाई साहब हमारी बात सुनिए एक मिनट, सॉरी सुनिए हमारी बात।
भाई साहब, इसमें कोई भी।
देखिए ये सरकार जो है, मैं बात समझ कोई हो, देखिए मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि जो हमारे प्रधानमंत्री द्वारा जो भी योजनाएं हमारे देश में लाया गया है वो सर्वोपरि है, फर्स्ट बात।
सत्ता में जो भी है उससे हम सवाल करेंगे, चाहे वो अखिलेश हो चाहे कोई हो। हाँ,
सबको दिया जा रहा है।
दूसरी बात यह है कि जो हमारे योगी जी uttar pradesh में जो परसेंटेज के हिसाब से सरकार का रहा होगा कि दिल्ली का ये है, केंद्र का ये है या uttar pradesh का ये है, उन्होंने जो दिया वो सही है। लेकिन कुल मिलाकर हम अपने विधानसभा की mau की बात करना चाह रहा हूँ। mau विधानसभा में जो मुसलमान को इस तरह की बात कही जा रही है, देखिए एक बार 5 बार रहे mukhtar ansari, लेकिन आज जेल में रहे, लेकिन फिर भी किसी का उन्होंने नुकसान नहीं किया। आज उनका लड़का है, चुनाव मैदान में आया है। मैं जानता हूँ कि वो सपा से या ओम प्रकाश ने टिकट दिया, सपा से मिलकर गठबंधन सरकार से।
हाँ, गठबंधन।
मैं ये जानना चाहता हूँ यदि जीतेगा तो अच्छा काम करेगा, नौजवान लड़का है, ठीक है। मैं ये जानना चाह रहा हूँ। देखिए कोई भी सरकार हो, मान लीजिए हमारे प्रत्याशी जो भी है, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन इनका व्यक्तिगत रूप से मैं बताना चाह रहा हूँ, अच्छा उन्होंने काम करेगा, वो नौजवान लड़का अच्छा काम करेगा। अपने पिता की जो विरासत है, पिता जेल में है, क्यों है क्यों नहीं है।
अरे 20 साल इस विधानसभा में काम बढ़िया हुआ है ना।
आप ये बताइए कि वो करेगा, वो जो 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 जीतेगा उससे आप सवाल जवाब करिएगा। ये 5 साल आपके कैसे रहे?
जी जी, 5 साल तो मान लीजिए बेकार ही चला ना। मान लीजिए जो
अरे 20 साल बेकार जा रहा है यहाँ से, 20 साल बेकार जा रहा है। राय साहब के बाद जो है यहाँ mau का कोई विकास नहीं हुआ, कोई बता दे।
हाँ,
राय साहब kalpnath rai के मरने के बाद यहाँ कोई किसी कोई नेता विकास नहीं किया। आपसे सुनिए, उस पार्टी में भाग के, उस पार्टी में, उस पार्टी में भाग के, यही काम हुआ है यार, यही काम हुआ है बाबू।
कोई भी बात। हाँ, यही काम।
आप रिकॉर्ड कर लो कि 20 साल के अंदर यहाँ राय साहब के मरने के बाद जितना mau पिछड़ गया उसका कोई जवाब ही नहीं किसी पास है।
हाँ हाँ,
राय साहब के जमाने में सारी व्यवस्था बनी, सारी व्यवस्था बनी।
तो
राय साहब के मरने के बाद केवल जीत के आते हैं, 5 साल बैठ जाते हैं, बस।
आप लोग सवाल नहीं करते हैं?
क्या सवाल करें यार,
किससे करें?
जनता में जब मिलेंगे तो ना सवाल कोई होगा।
क्या सवाल किया जाए? आप 20 साल से अगर जेल में है तो कौन आपसे बात करेगा जाके? अब जाके जेल में बात कर रहे हो वहां,
आपका प्रतिनिधि काम करता होगा, प्रतिनिधि काम करता होगा, हमको क्या पता है कि कौन आया कौन गया।
जो 20 साल से जेल के अंदर है उससे कौन बात करेगा जाकर के? आप बात करेंगे, हम बात कर सकते हैं? नहीं बात कर सकते उससे जाकर। आप कांग्रेस के बाद बाबू यहाँ जो विकास हुआ, और कोई खड़ा यहाँ है।
बिल्कुल कर सकते हैं। अच्छा, कांग्रेस का आपने नाम लिया, कांग्रेस का नाम लिया, कांग्रेस को क्यों लोग छोड़ चुके हैं या छोड़ रहे हैं, वजह क्या है?
हाँ सुनिए, अब जवाब दे रहे हैं। देखिए, कांग्रेस एक देश पर 70 साल राज की, अब वोट जो हो रहा है वो जातीय आधार पर बढ़ गया। uttar pradesh और बिहार आज भी अन्य प्रांतों में कांग्रेस से मुकाबला हो रहा है, किसी भाजपा और कांग्रेस हो रहा है, कहीं भी आप देख सकते हैं। यूपी में बिरादरीवाद की राजनीति यहाँ पैदा हो गई और विकास यहाँ रुक गया। जातिवाद में बाबू कोई नेता नहीं बनता है, जात बाबू कोई नेता नहीं बनता है कि हम जात के लिए है भैया, हम बिना तो वोट हमके दे दो। और शिक्षा में, पढ़ाई में, शादी करने आते हैं, गरीब हम हैं, हमारे पास कोई व्यवस्था नहीं है, हम जा रहे हैं शादी करने अपनी लड़की से तो नहीं शादी करेगा वो, केवल वोट की बिरादरी यहाँ चल रही है। हम ठेकेदार बन गए यार, वोट के हम ठेकेदार बन गए।
तो आप सुन नहीं सकते। हाँ।
भर जो ओम प्रकाश राय भरों के ठेकेदार बन गए, बहन जी उनके ठेकेदार बन गई, सपा के मुलायम सिंह बन गए, पार्टी बिखर गई, कांग्रेस का और सब खत्म हो गया।
हाँ
बिरादरी बात के बाबू यहाँ हुए, और जब तक बिरादरी बात का जहर नहीं निकलेगा इस देश से तब तक कोई कुछ यहाँ होने वाला नहीं है।
हाँ हाँ
और पार्टी बिरादरी के नेता वोट चले जाते हैं 5 साल तो कोई झगड़े।
हाँ
ये दारा सिंह चौहान हमारे लड़ा, दारा सिंह चौहान की बात बता रहा हूँ।
मैं जीतने के बाद कोई आता है थोड़े क्षेत्र।
हाँ,
मधुबन विधानसभा में 5 साल रहे हैं, वो मंत्री रहे हैं, और बेचारे जब समय आया तो पार्टी छोड़ के चले गए।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
आज देखिए गति क्या उनकी हो रही है। मधुबन में रहने वाला हूँ, यहाँ भी मकान बनवाए हैं मधुबन, लेकिन दारा सिंह अपने काम को देख करके वहां से भाग गए।
मधुबन, हाँ,
वो आदमी मंत्री रहा है, वो मंत्री रहा है ना, लेकिन वो आदमी वो अपने काम को डर के वो भाग गया वहां से आज।
हाँ हाँ हाँ। लेकिन फिर वही बात है कि हर 5 साल पे चुनाव होता है, फिर चुनाव हो रहा है।
हाँ बाबू यही है,
सवाल यह है कि आपने कहा कि सब कुछ अच्छा हो रहा है,
आज जनता है वो।
सब कुछ अच्छा हो रहा है
है ना, तो आप वोट देने जाएंगे तो क्या अच्छा सोच के जाएंगे, क्या अच्छा हुआ है?
ना। अरे भाई, हम देख रहे हैं कि गरीबों को राशन मिल रहा है, हैं?
हाँ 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 हाँ,
गरीबों को राशन मिल रहा है, और जो सड़कें हैं अच्छी अच्छी सड़कें बन गई हैं, हैं?
सड़कें अच्छी हो रही हैं, हाँ।
विकास और हाँ, नौजवानों को नौकरी मिली है, मिली है, मिली है।
नौजवानों को नौकरी मिल रही है, नौकरी मिली है।
भैया जो पढ़े लिखे नौजवान हैं।
देखिए ऐसा है।